बिना ड्यूटी के वेतन पाने वाले होमगाड का मामला गर्मा गया है यूपी के कैबिनेट मंतरी चेतन चोहान ने गाजियाबाद में बिना ड्यूटी के वेतन पाने के मामले में सवाल उठाए हैं उन्होंने कहा कि इस सूचना को अगर पुलिस होमगाड मुख्याले को दे उन्होंने कहा कि आरोपी अगर जाँच में दोशी मिलता है तो उस पर आवश्यक तोर पर कारेवाही होगी। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि पूलिस अपनी जाँच करें हमारा विभाग भी अपनी जाँच करेगा। चेतन चोहान ने पुलिस की जाश पर सवाल की हैं अम्रोहा से समधाता मुहम्मद आसीफ की रिपॉर्ट इस परकार से जोटी नहीं की है उसके बाद भी उनका वेतन निकाला गया है और पुलिस ने F.I.R. दच की है अच्छा यह होता कि पुलिस पहले ओमगार डिपार्टमेंट मुख्याले को भी यदि सूच ना दी जाती तो हम लोग भी पहले इसकी जाश करते अभी भी करेंगे हम लोग अपने विभा के भी जाश करेंगे और यह बात बिलकुल क्लियर है जो सरकार की नीती है इस सरकार की नीती है जीरो टालरैंस अपरात के खिलाफ और भर्ष्ता चार के खिलाफ जाच होगी इसमें जो भी दोशी होंगे जाज के बाद उनके खिलाफ कारवाई की जाएगी खार घमननेकिय है mangal commandant उन्होंके खिलाफ कारवाई हुए जिला commandant गे चिलाफ कारवाई हुए जिनके उपर आरौP लगे ए और नीचे ओकनी रह Wahr हो प्लाटोन कमांदर हो कोई भी बक्षा नहीं जाएगा लेकिन मेरा ज्यादा बोलना ठीक नहीं है जाच हो जाने दीएगा जाच में के बाद जो है कारवाई होगी लेकिन कारवाई सक से सक कारवाई होगी जो भी दोशी पाए जाएगे जाच चल रही है और कुछ केस कोट में लंबित है तो कोट कर निने आने से पहले क्योंकि कोट में लंबित है इसलिए मेरा कुछ कहना ठीक नहीं है लेकिन जैसा मैंने का कि पुलिस विभाग अपनी जाच करें हमें कोई आपती ने लेकिन विभाग डिपार्टमेंट भी अपनी जाच करेंगा क्योंकि कई बार ऐसा भी जानकारी मिल रही है जो सूचनाएं आई हैं इन जाचों में थानों में जो जीडी होती है और मस्टर रोल इन दोनों में अंतर आता है कई बार जीडी रो जाना थानों में नहीं लिखी जाती है और उसके वज़े से फिर विवाद होता है लेकिन यदी सिगनेचर नहीं हुए है उसमें अंतर आ रहा है तो फिर वो जाच का विशे जाच में जो भी तोशी पाई जाएंगे उनके रहाफ कारवाई होगी ऐसे ही लेटेस कोबरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद जब्सक्राइब जब्सक्राइब